So hello बच्चा लोग, welcome back. और आज इस video में हम लोग जो टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं that is your Magnetic Properties of Matter. एक ऐसा टॉपिक जिससे बच्चे बहुत ज़्यादा घबराते हैं या फिर उनको समझ में नहीं आता है, तो इस video को ज़रूर से अच्छे से सुनिएगा। बहुत कम से कम समय में हम लोग सारे उसके कॉन्सेप्ट्स और फॉर्मूले सबको रिवाइज हम लोग करने वाले हैं। यहाँ पे इसमें हम लोग जो टॉपिक्स को कवर करने वाले हैं that is your magnetizing field, जिसे आप एच से जानते हो, intensity of magnetization with I and susceptibility, diamagnetic क्या होता है, पैरामैग्नेटिक क्या होता है, फेरोमैग्नेटिक मटेरियल आपको क्या होता है, Curie's law, hysteresis curve and hysteresis curve of soft iron versus your steel. ठीक है, इन सभी को हम लोग डिस्कस करेंगे। इसके अलावा हम लोगों ने बहुत सारे फॉर्मुलेज एंड कॉन्सेप्ट्स को रिवाइज किया है for your JEE Main and NEET aspirants. सभी का लिंक आपको नीचे मिल जाएगा। इस सेशन का भी आपको PDF notes नीचे मिलेगा, बट I always recommend कि आप इसको अच्छे से सुने, ध्यान से सुने, कम से कम समय में सब कुछ रिवाइज होने वाला है, and specially topics like this जहां पे आप एक भी वर्ड को मिस नहीं कर सकते हैं। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग इस टॉपिक को। इस टॉपिक में घुसने से पहले आपको एक इंपॉर्टेंट बेसिक चीज़ समझ में आनी चाहिए, पता होनी चाहिए। सपोज कीजिए आपके पास कोई मटीरियल है, सपोज कीजिए आपके पास कोई मटीरियल है, तो दो पॉसिबल केस है। एक केस तो ये होता है कि उसके इंडिविजुअल एटम्स का कोई भी मैग्नेटिक मोमेंट नहीं है। Sir what do you mean by magnetic moment of individual atoms? तो हर एटम में आपको इलेक्ट्रॉन्स है, इलेक्ट्रॉन्स के स्पिन और उनके ऑर्बिटल मोशन के वजह से, इलेक्ट्रॉन्स के स्पिन और उनके ऑर्बिटल मोशन के वजह से बेसिकली आप एक करंट फ्लो अज्यूम कर सकते हैं, और वो करंट फ्लो का मतलब हो गया कि हर एटम का अपना एक इंडिविजुअल मैग्नेटिक मोमेंट या फिर डाइपोल मोमेंट आप उसे कह सकते हैं हो सकता है। लेकिन कुछ मटेरियल तो ऐसे होते हैं जिनका इंडिविजुअल भी डाइपोल मोमेंट नहीं होता है। कुछ मटेरियल्स ऐसे हो, ऐसे होते हैं जिनका इंडिविजुअल मैग्नेटिक मोमेंट तो है, आप यहां पे देख सकते हैं, उसे हम इस एरो से डिनोट कर रहे हैं, लेकिन ये रैंडमली ओरिएंटेड है, जिस कारण से पूरे बॉडी का जो नेट मैग्नेटिक मोमेंट है वो आपको जीरो है। बढ़िया है। हमें इस पूरे चैप्टर में यही पढ़ना होता है कि अगर हम ऐसे मीडियम को, ऐसे मटेरियल को एक एक्सटर्नल फील्ड में रखेंगे, एक एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड में रखेंगे, तो उनके साथ क्या होगा, वो लोग किस तरीके से मैग्नेटाइज होंगे। ठीक है, अब इसको समझने के लिए हम लोग दो से तीन टर्म्स को यहाँ पे डिफाइन करने वाले हैं। सबसे पहला है आपका एच वेक्टर, जिसे हम कहते हैं मैग्नेटाइजिंग फील्ड। नाम ही आपको सजेस्ट कर रहा है, वो एक्सटर्नल फील्ड जो कि आपके मटेरियल को मैग्नेटाइज करने वाला है। ठीक है, so H vector is basically a term defined for external magnetic field. So B external is equal to mu naught into H vector. आप इस चीज को एकदम अपने जहन में बिठा ले कि B external जो होता है that is equal to mu naught into H vector, जहां पे H का जो यूनिट है that is your ampere per meter. Done, okay.
नेक्स्ट आता है आपका आई वेक्टर, जिसका भी यूनिट होता है एम्पियर पर मीटर। इसका नाम होता है इंटेंसिटी ऑफ मैग्नेटाइजेशन। नाम ही सजेस्ट कर रहा है कितने इंटेंसिटी से, यानी कि कितना मैग्नेटाइज हुआ है आपका वो मटेरियल जिसे आपने एक एक्सटर्नल फील्ड में रखा था। ठीक है, यानी कि कितना मैग्नेटिक मोमेंट अब आ चुका है। पहले तो जीरो था, लेकिन जब आप इसे एक एक्सटर्नल फील्ड में रखेंगे तो आपके पास एक एम नेट आएगा। So I is defined as magnetic moment per unit volume. बढ़िया है। और इसको एक और तरीके से आप समझ सकते हैं, एक और तरीके से डिफाइन किया जाता है। ये बिल्कुल वैसा ही माहौल है जैसा कि एक डाइलेक्ट्रिक मीडियम को एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड में रखने से होता है। उस डाइलेक्ट्रिक मीडियम में आपको याद होगा कि एक इंड्यूस्ड इलेक्ट्रिक फील्ड आता है मीडियम के अंदर। कुछ वैसा ही होता है कि मान लीजिए आपके पास ये एक मटीरियल है, इस मटीरियल को आपने एक एक्सटर्नल फील्ड में रखा है, तो इस एक्सटर्नल फील्ड के कारण इस, इस मटीरियल के अंदर एक इंड्यूस्ड मैग्नेटिक फील्ड होता है due to this magnetic moment. बढ़िया है, एक इंड्यूस्ड फील्ड आ जाता है। So this induced field is equal to mu naught into I. ठीक है, अब इसका डायरेक्शन क्या होगा वो बात की बात है। आपको ध्यान में ये रखना है कि एक, इस एक्सटर्नल फील्ड के कारण अंदर में आपको एक इंड्यूस्ड फील्ड भी आता है। ठीक है, यहां तक बढ़िया है। अब तीसरा टर्म डिफाइन किया गया, that is called your magnetic susceptibility. इस सिंबल का नाम होता है आपका साई। ये आपको बताता है कि कितने ईज के साथ आपका वो मटेरियल मैग्नेटाइज हो रहा है। सो साई का आपका फॉर्मूला क्या हो जाएगा, I upon H. For a given value of H, I कितना है, कितना ज़्यादा वो मैग्नेटाइज हुआ है या कम मैग्नेटाइज हुआ है, ये चीज़ आपको बताता है साई। साई अगर बहुत ज़्यादा है मतलब ईजिली वो मैग्नेटाइज हो पा रहा है। ठीक है, अब यहाँ पे आप देखिए हम लोग एक जनरल कंडीशन के लिए एक इक्वेशन को डिराइव करने जा रहे हैं। मान लीजिए कि आपने ये लगाया है एक्सटर्नल फील्ड, अंदर में आ गया है इंड्यूस्ड, राइट। तो इस मटेरियल के अंदर जो टोटल मैग्नेटिक फील्ड होगा that is going to be B external plus B induced. So B net is equal to B external plus B induced, और बी एक्सटर्नल को आप ऐसे लिखोगे, इंड्यूस को आप ऐसे लिखोगे, और बी नेट को आप क्या लिखोगे, आप उसको लिखोगे mu naught into mu R into H. यहाँ पे म्यू आर कितना है, this is your relative permeability of this medium, right. ये बिल्कुल वैसा ही बात हो गया कि आपको अगर पता करना है कि इलेक्ट्रिक फील्ड किसी मीडियम में कितना है तो आप एप्सिलॉन not के साथ साथ एक ई आर को भी मल्टीप्लाई कर दिया करते थे। तो ये बिल्कुल वही चीज़ यहाँ पे हुआ है। फिर आप देख सकते हैं you can cancel out mu naught, mu naught, mu naught, और इस आई को आप रिप्लेस कर सकते थे साई इंटू एच के साथ। आपने यहाँ पे रिप्लेस किया and finally you get this equation which is very very important equation. इस पे बेस्ड आपको जुलाई अटेम्प्ट में दो तीन सवाल पूछे गए थे, जिस, जिस, जिसके बाद बच्चों का इंटरेस्ट इस चैप्टर में और भी ज़्यादा जाग चुका है अब, right. So this is the formula, relative permeability of the, uh, material is equal to one plus psi. ठीक है, तो ये तीनों टर्म्स आपको एकदम अपने दिमाग में बैठा लेना है कि सर एच क्या होता है, और, और इनका जो नाम है ना यही इनका डेफिनेशन भी बता देता है। ठीक है, बढ़िया, अब हम लोग बात करते हैं शुरुआत में दो मटेरियल की, इसके बाद हम लोग लेंगे फेरो। सबसे पहले है आपका dia and then is your paramagnetic material. So दोनों में बेसिक डिफरेंस क्या है? डाया में यही होता है कि इंडिविजुअल एटम्स का शुरुआत से ही कोई डाइपोल मोमेंट नहीं था, लेकिन जब आप इस मटेरियल को एक एक्सटर्नल फील्ड में रखते हो तो इसके अंदर एक इंड्यूस्ड मैग्नेटिक फील्ड आ जाता है due to the magnetic moment. लेकिन यहाँ पे जो इंड्यूस्ड फील्ड है ना, वो एक्सटर्नल फील्ड के अपोजिट डायरेक्शन में आता है, अपोजिट डायरेक्शन में आता है, जिस कारण से इस मटेरियल का ये वाला फेस को आप नॉर्थ पोल की तरह ट्रीट कर सकते हो और इस वाले को साउथ पोल की तरह ट्रीट किया जा सकता है। बढ़िया है। अब ये जो मैग्नेटाइजेशन हुआ है, दिस इज वीकली मैग्नेटाइज्ड, ये सब कुछ प्रॉपर्टीज है, ध्यान में रखना है। वीकली मैग्नेटाइज है। This material repels the external magnetic field. कहने का मतलब है कि आपके पास कोई मैग्नेट है and you have a diamagnetic material, for example graphite and bismuth. आपके पास ग्रेफाइट है, आप उसके पास एक मैग्नेट को लेके जाओगे तो वो मटेरियल रिपेल हो जाएगा। इसका डायग्राम आप इस तरीके से देख सकते हो। This is your diamagnetic material. External field जो है वो देखिए किस तरीके से रिपेल हो रहा है, किस तरीके से वो बेंड हो रहा है। ठीक है, ये आपको ध्यान में रखना है। बढ़िया है। जहां तक बात आता है आपका ये formula mu R is equal to one plus psi, in the case of diamagnetic psi आपका नेगेटिव होता है और वो भी लॉजिकल है, अपने मन से कुछ नहीं कहा जा रहा है। आप यहां देख सकते हैं एच वेक्टर का डायरेक्शन अगर राइट साइड होगा तो आई वेक्टर का डायरेक्शन आपका लेफ्ट साइड है, दोनों आपको एंटी पैरेलल है। और हमने देखा था कि psi is equal to I upon H, यानी आपका साई जो होगा वो नेगेटिव साइन के साथ लिया जाएगा, और अगर साई आपका नेगेटिव है तो म्यू आर तो आपका वन से छोटा ही हो जाएगा, राइट। तो ये आपको ध्यान रखना है। पैरामैग्नेटिक की बात करी जाए तो इंडिविजुअली इसके हर एटम का कुछ डाइपोल मोमेंट था, लेकिन पूरे सिस्टम का नेट जीरो है। आपने फील्ड लगाया, सब एक डायरेक्शन में आपको अलाइन हो गए, और इसका ये वाला फेस आप नॉर्थ पोल की तरह ट्रीट कर सकते हो, ये वाला आप साउथ पोल की तरह ट्रीट कर सकते हो, लेकिन यहाँ पे भी ये लोग बेचारे वीकली मैग्नेटाइज्ड है, right. Material gets weakly attracted to the external field. यहाँ पे आप देखिए जो एक्सटर्नल फील्ड है वो इस मीडियम से घुस के ही निकलने की कोशिश कर रहा है, अट्रैक्टेड है। बढ़िया, यहाँ पे साई आपका पॉजिटिव है और साई अगर पॉजिटिव है तो म्यू आर आपका वन से बड़ा ही होगा। Example aluminium, lithium and magnesium. बढ़िया है। अब बात कर लेते हैं हम लोग फेरोमैग्नेटिक मटेरियल की। यहाँ पे without the external field itself, example iron, nickel, cobalt, यहाँ पे आपको डोमेन्स में कुछ फॉर्मेशन होता है, इनको हम लोग डोमेन्स कहते हैं, इनको हम लोग डोमेन्स कहते हैं। हर डोमेन में आपको डाइपोल मोमेंट एक ही डायरेक्शन में अलाइन है, लेकिन स्टिल ओवरऑल पूरे सिस्टम का अगर हम लोग देखें तो फिर से आपको नेट मैग्नेटिक मोमेंट जीरो है। यहाँ पे अगर आप बहुत थोड़ा सा भी एक्सटर्नल फील्ड प्रोवाइड करोगे ना तो ये लोग सब आपको अलाइन हो जाएंगे। इसके अलावा भी और रीजंस है, राइट, कपलिंग एक्सचेंज, लेकिन हम लोग उस पर नहीं जा रहे हैं। यहाँ पे आपको सब एक ही डायरेक्शन में अलाइन हो गए हैं, राइट, और बहुत स्ट्रॉन्ग इंड्यूस्ड मैग्नेटिक फील्ड है।
बहुत strong. This induced field is much much more than the external field, which means I is much much more than capital H, which means psi की वैल्यू बहुत बड़ी होगी वन से। साई क्या बताता था, कितने ई से आपको चीज़ें मैग्नेटाइज हो रही है, तो साई की वैल्यू वन से बहुत बड़ी है इस केस में। ठीक है, बात करते हैं हम लोग क्यूरीज लॉ की। ये आपको एक सिंपल सा लॉ है, लॉजिकल लॉ है। आपको ये बोलता है कि अगर आपने मटेरियल का टेम्परेचर को बढ़ाया है तो थर्मल एजिटेशन के कारण आपका जो अलाइनमेंट है वो डिस्टर्ब हो जाएगा। अगर आपका अलाइनमेंट डिस्टर्ब हो गया यानी कि अंदर में जो इंड्यूस्ड फील्ड है वो आपको डिक्रीज होगा, which means capital I decrease होगा। और अगर आई आपका डिक्रीज होता है तो कहीं ना कहीं आप कह सकते हैं कि आपका साई भी डिक्रीज हो रहा है। Psi is equal to I upon H. So for a given value of H, अगर आपका आई डिक्रीज हुआ है तो आपका साई भी डिक्रीज हुआ है। तो यही लॉ बोलता है that psi is inversely, uh, proportional to your absolute temperature. यहाँ पे सी आपका कांस्टेंट है which is called your Curie's constant, right? ये आपका क्यूरी कांस्टेंट है। This law is for paramagnetic material. बात करें अगर हम लोग फेरोमैग्नेटिक मटेरियल की, तो इस केस में आप जब टेम्परेचर को बढ़ाते हैं तो पहले आपका वो मटेरियल पैरामैग्नेटिक में कन्वर्ट होता है and at a given temperature that is called your Curie temperature. TC पे वो आपको पहले कन्वर्ट हो जाता है पैरा में, उसके बियॉन्ड और इंक्रीज करोगे temperature, then this is the law, psi is equal to C prime upon T minus T C. ठीक है, आपको बस ये बातों को ध्यान में रखना है। Now let's come to the hysteresis curve, magnetic hysteresis. बच्चे इससे भी घबराते हैं, इन, वो इसको समझ नहीं पाते हैं। ध्यान से सुनिएगा, हंड्रेड परसेंट आपको समझ में आएगा चीज़। ठीक है, ध्यान से सुनिए, बढ़िया। तो ये हम लोग जो कर्व देखने वाले हैं that is for a ferromagnetic material. बढ़िया है, हम लोग ग्राफ प्लॉट करने वाले हैं आई वर्सेस एच। आई क्या है? Intensity of magnetization. एच क्या है? मैग्नेटाइजिंग फील्ड, यानी कि ये आपको एक्सटर्नल फील्ड डिनोट कर रहा है और ये आपको ये बताता है कि कितना मैग्नेटाइज हुआ है आपका मटेरियल। ठीक है, बढ़िया है। शुरुआत में आप ओरिजिन पे हो, यानी कि आपका एच भी जीरो है और आपका आई भी जीरो है। धीरे धीरे you are increasing the value of capital H, आप एक्सटर्नल फील्ड को धीरे धीरे इंक्रीज कर रहे हो। जब आप एक्सटर्नल फील्ड को इंक्रीज कर रहे हो तो आपका देखिए आई भी इंक्रीज हो रहा है, लेकिन आई की इंक्रीज होने की एक लिमिट है। एक बारी सब कोई अलाइन हो गया, अलाइन हो गया, उसके बाद आई इंक्रीज नहीं करेगा, which means for a given value of H naught आपका आई सैचुरेट कर गया है। यहाँ पे देखिए आपका कर्व हॉरिजॉन्टल हो चुका है, आई आपका सैचुरेट कर गया। ठीक है, so H naught is a very important point. ये बताता है कि कितना वैल्यू ऑफ एच के लिए आपको मैग्नेट कंप्लीटली मैग्नेटाइज हो चुका है। ठीक है, उसके बाद when you try to decrease the value of H, अब ये सेम पाथ पे नहीं लौटता है। This is the path. So A to B, A to B, आप यहां देख सकते हैं सब कुछ लिखा हुआ है। ऑन डिक्रीजिंग एच टू जीरो, आपका एच तो जीरो हो गया, लेकिन अभी भी आपके पास आई की वैल्यू है। This is called retentivity, this OB is called retentivity. ये आपको ये चीज बताता है कि एच को जीरो करने के बावजूद कितना मैग्नेटिक प्रॉपर्टी अभी भी उसमें रिटेन्ड है।
रिटेन्ड है, ठीक है। Now to demagnetise the material, हम चाहते हैं कि उसका भैया हम आई भी जीरो कर दे, तो हम क्या करेंगे, हम एच को दोबारा से इंक्रीज करेंगे but in reverse direction, right. तो आप यहाँ देख सकते हैं एच आपका पॉजिटिव है और एच यहाँ नेगेटिव है, इसका मतलब है कि आपने उल्टे डायरेक्शन में मैग्नेटिक फील्ड को इंक्रीज करना चालू किया है। So you started increasing H in the reverse direction, तो आपका आई और घटेगा और फाइनली जीरो होगा, राइट। तो ओसी को हम लोग कहते हैं कोरिसिविटी। कोरिसिविटी ये बताता है कि कितने वैल्यू ऑफ एच के लिए इन अ रिवर्स डायरेक्शन आपका आई जीरो हुआ है, ठीक है। ये चीज आपको ये बताता है कि किसी मैग्नेट को डीमैग्नेटाइज करना कितना इजी या कितना डिफिकल्ट है, इसके बेसिस पे आपको कॉन्सेप्चुअल सवाल बन सकता है, ठीक है। तो आपका जो काम का चीज़ है ना वो ए से लेके सी तक का ही है, उसके बाद चीज़ें आपको रिपीट हो रही है। अब यहाँ पे आपको आई जीरो हो गया, अब आपका फिर से दिल किया कि भैया हम उसको फिर से करेंगे मैग्नेटाइज, तब आपने उस रिवर्स डायरेक्शन में ही एच को और इंक्रीज करना शुरू किया, फिर से आपका आई सैचुरेट हो जाएगा, राइट। फिर आप उस एच को डिक्रीज करेंगे, राइट, फिर से आपका ये क्या है, ओ ई रिटेंटिविटी, एच जीरो तो हुआ लेकिन कुछ अभी भी उसमें आई है, फिर से आपने एच को राइट डायरेक्शन में इंक्रीज किया, ठीक है, फिर से आपका आई जीरो हो गया and so on, right, so on. अच्छा, यहाँ पे आपको दो बातें इंपॉर्टेंट है, ओ बी है आपका रिटेंटिविटी, ओ सी है आपका कोरिसिविटी। तीसरा पॉइंट ये है कि ये जो लूप है ना, इसका जो एरिया है that tells you how much how much energy और heat is developed per unit volume in one cycle, in one cycle, ठीक है। अच्छा, अब इन दो प्रॉपर्टीज के बेसिस पे ही हम डिसाइड करते हैं कि which kind of material are we going to use for different application, right. For example electromagnets को बनाने के लिए हम लोग सॉफ्ट आयरन का ही इस्तेमाल क्यों करेंगे और परमानेंट मैग्नेट के लिए हम लोग स्टील का ही इस्तेमाल क्यों करने जा रहे हैं। तो यहाँ पे आपके पास हिस्टेरिसिस कर्व है सॉफ्ट आयरन का एंड स्टील का। तो आप यहाँ पे इजीली देख सकते हैं कि सॉफ्ट आयरन बहुत कम वैल्यू ऑफ एच के लिए मैग्नेटाइज हो चुका है, सैचुरेट हो चुका है। ये बहुत जल्दी सैचुरेट हो रहा है और बहुत ज़्यादा सैचुरेट हुआ है। यहाँ पे आई की वैल्यू भी ज़्यादा है, तो एक तो एच कम यानी कि एक्सटर्नल फील्ड भी कम है और आई भी ज़्यादा है एज कंपेयर टू स्टील, ठीक है। एक तो ये इंपॉर्टेंट, अ, चीज़ आपको दिखाई दिया, बढ़िया है। अगर हम बात करें कोरिसिविटी की, तो स्टील का कोरिसिविटी बहुत ज़्यादा है, यानी कि स्टील को आपने एक बारी मैग्नेट बना दिया, उसके बाद उसको डीमैग्नेटाइज करना बहुत मुश्किल है। This is the reason why steel is use to make permanent magnets, right. क्योंकि आपने उसको एक बारी मैग्नेट बना दिया, आप उसको डे टू डे यूज कर रहे हैं, तो वो ईजिली डीमैग्नेटाइज होने नहीं वाला है, राइट। अर्थ का जो मैग्नेटिक फील्ड है उसके वजह से वो डीमैग्नेटाइज नहीं हो पाएगा, because earth magnetic field is weak, और इसको डीमैग्नेटाइज करने के लिए ये जो ओडी वैल्यू चाहिए that is way too large, right. आपको समझ में आ रहा है बात? तो इसका मतलब स्टील को डीमैग्नेटाइज करना बहुत मुश्किल है। जहां तक बात करें सॉफ्ट आयरन की, सॉफ्ट आयरन की तो आप देख सकते हैं उसका कोरेसिविटी बहुत कम है, ओसी, यानी कि एक बारी आपने इसको कर दिया मैग्नेटाइज, आपने फिर एच को जीरो भी कर दिया, तो उसके बाद, उसके बाद सॉफ्ट आयरन को डीमैग्नेटाइज करना बहुत ईजी है। अर्थ के एक्सटर्न, अर्थ के ही फील्ड के कारण वो ईजिली आपको अपना प्रॉपर्टी लूज कर जाएगा। And that is why this is used for making electromagnetics, right. Electromagnetics में क्या होता है, यू हैव सोलेनॉइड और उसके अंदर आप डालते हो सॉफ्ट आयरन कोर। तो आपने जैसे ही स्विच ऑन किया, हम चाहते हैं कि वो एक मैग्नेट की तरह बिहेव करने लगे, तो हो भी जाता है। बहुत कम एच के वैल्यू के लिए ये बहुत जल्दी आपको आई सैचुरेट कर लिया है, ठीक है। और हम चाहते हैं कि हमने इसको स्विच ऑफ किया तो वो बहुत जल्दी अपना प्रॉपर्टी को लूज भी कर दे, तो अर्थ के एक्सटर्नल फील्ड के कारण ही वो अपने प्रॉपर्टी को ईजिली लूज भी कर देता है, राइट। तो ये सारी चीज़ें आपको समझ में आनी चाहिए, इसके बेसिस पे आपको कॉन्सेप्चुअल सवाल जो है वो ईजिली बन सकता है, ठीक है। आई होप आपको यहाँ तक चीज़ें पूरी समझ में आई होंगी। एंड अभी तक अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर से अभी के अभी ही आप इसको सब्सक्राइब कर ले। बहुत सारे टॉपिक ऑलरेडी डिस्कस्ड है और बहुत सारे अभी भी आने वाले हैं, ठीक है। So like this video, hit that bell icon, और हम लोग ऐसे ही मिलते रहेंगे। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।